हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है, आप लोग मुझे सही से सुन पा रहे हो या नहीं। चलिए बहुत ही बढ़िया, सेशन जो है वो चल चुका है, शाम के पाँच बज चुके हैं। जल्दी से मुझे बताइए क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है, सही से सुन पा रहे हो आप लोग मुझे? Hello Vinita, hello Aastha, hello Komal and hello all of you my dear. चलिए बहुत ही बढ़िया, अमन बाघेल, सुधीर, शुभम, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ आ चुके हैं। सबसे पहले बता दो मेरी आवाज़ आ रही है? वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। Shivam, Kavita and Komal, Amit, okay and Ajay, Aastha, Tanu Dikshit, Preeti Ojha, Adarsh Pandey, Harsh, Shiva, Chandni Kumari, Aman Mishra, Anshupal, Harsh, Shailu. चलो बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ आ चुके हैं। Amrita Patel, good evening all of you my dear. Devendra Kumar, Sunny Prajapati, Aman Baghel. चलिए एक्साइटेड हो आज के सेशन के लिए आप लोग? सबसे पहले बता दो, क्योंकि आज का सेशन सर फिजिक्स कब से पढ़ाओगे, तो सर फिजिक्स लेके आ गए। बता दो जल्दी से, क्या एक्साइटेड हो? जल्दी से बता दो एक बार सारे बच्चे, आग लगनी चाहिए सेशन में आज। भूमिका सैनी, आदर्श पांडे, चलो भाई जल्दी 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 से बता दो। वाह क्या बात है, देखते देखते हम लोग बहुत सारे लोग हो चुके हैं अभी। सुधीर, वैभव, अमन, अजीत। देखो शुरू के एक दो मिनट तो हम सभी का ऐसे देख लेते हैं कौन है कौन नहीं है, सारी चीज़ें देख लेते हैं। तो उसके बाद फिर सेशन एक बार चालू हो जाता है तो फिर बीच में हम किसी की कमेंट वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं देखते। सारे बच्चे ऐसा आप लोग भी जानते ही होंगे, है ना। चले फिर शुरू किया जाए कहानी। वाह क्या बात है, चलते हैं बच्चों, शुरू करते हैं फिर आज की कहानी को। ठीक है, देखते देखते हम लोग पचास साठ लोग हो गए। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले आज के सेशन में क्या डिस्कस होगा उसके बारे में बताऊंगा। ओवरऑल मैं बताऊंगा आज की भाई क्या-क्या पढ़ना है इस चैप्टर में और क्या इंपॉर्टेंट है, कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, मॉडल पेपर में कौन से क्वेश्चन रखे होते हैं, इस बार बोर्ड एग्जाम में कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, जो भी सर को लगते हैं वो सारी चीज़ें आज शेयर की जाएंगी आपके साथ, है ना। तो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे जो है वो शेयर करने वाले। चलो सबसे पहले देखो इस चैप्टर में एक बड़ा जो कि हमारा कितने नंबर का क्वेश्चन होता है, अगर मैं बात करूं कितने नंबर का क्वेश्चन होता है, जो कि आपका छः नंबर का क्वेश्चन आता है।
वो छः नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि मानव नेत्र क्या होता है, मानव नेत्र की संरचना बताइए। इसमें छोटे छोटे अलग से क्वेश्चन आ सकते हैं। सर छोटे छोटे क्वेश्चन कौन से बन सकते हैं? मानव नेत्र में आज मैं छोटे छोटे दस क्वेश्चन बताऊंगा, छोटे छोटे दस क्वेश्चन बताऊंगा, मानव नेत्र के बारे में बताऊंगा, इसकी पूरी संरचना के बारे में बताऊंगा, नोट्स दूंगा प्रॉपर, सारे चित्र के थ्रू मैं सारे नोट्स को भी क्लियर कर दूंगा। सारे नोट्स मैं लेके आया हूं, बहुत सारी चीज़ों को मैं टाइप करके लाया हूं आप लोगों के लिए। एक एक पॉइंट बताऊंगा, क्या होता है दृढ़ पटल, क्या होता है कोराइड, क्या होती है रेटिना। उसके बाद फिर हम एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे, आइरिस क्या है, कॉर्निया क्या है, पुतली क्या है, नेत्र तारा क्या है, मैं सब कुछ डिस्कस करूंगा। नेत्र लेंस क्या है, जलीय द्रव, काचाभ द्रव, सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ मानव नेत्र का पूरा चित्र बनाकर डिस्कस करेंगे। सर मानव नेत्र में क्या आता है, पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं सर, इसके बारे में बताइए जरा एक बार। तो डियर पहले मैं आपको बता दूं कि मानव नेत्र में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है उसका चित्र, उसकी संरचना और उसका एक एक पॉइंट जो है वो डिफाइन करना। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आज के सेशन में करने को मिलेगी वो होगा आपका nikat drishti dosh. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, nikat drishti dosh पूछा जाता है पेपर में। nikat drishti dosh में एक चित्र भी बनाना पड़ता है, सारे बच्चे सोचते हैं कैसे बनाएंगे, क्या करेंगे, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। ऐसा बताएंगे कि दोबारा आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा nikat drishti dosh. फिर उसके बाद dur drishti dosh, कौन सा लेंस लगाते हैं चश्मे में कि dur drishti dosh जो है वो दूर हो जाए। उसके बाद jra drishti dosh क्या होता है, jra drishti dosh ये कब होता है, कैसे पाया जाता है, कहाँ होगा, एंड ऑल्सो वर्णांधता, है ना, वर्णांधता। और एक चीज मैंने यहां लिखी नहीं है वो भी मैं बताऊंगा, और वो होगा आबिंदुकता, ठीक है। ये सारी चीजें आज मैं डिस्कस करने वाला हूं, हर एक पॉइंट को डिस्कस करूंगा। तो जल्दी से मुझे सबसे पहले बता दो, एक्साइटेड, एक्साइटेड, एक्साइटमेंट कैसा है, जल्दी बता दो एक बार। कितना डायग्राम इसमें बनाना होगा? सिर्फ एक, एक से सारा काम चल जाएगा, ठीक है। अमित मौर्य जी नाम लिया है, नाम के लिए मत आया करो क्लास में, मैं बार बार बोल रहा हूं। तो कड़ी मेहनत, कड़ी मेहनत ही सफल इंसान की निशानी है। जब इंसान बहुत सारी मेहनत करता है तभी वो सफल होता है, क्योंकि जब तक चलेंगे नहीं तब तक मंजिल पे पहुंच सकते ही नहीं। घर से बिना निकले आप अपनी मंजिल पे पहुंच जाओ, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं। घर से निकलो ही ना स्कूल पहुंच जाओ, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं। घर से निकलो ही ना और आप कुछ काम करके आ जाओ, ऐसा पॉसिबल है क्या? नहीं। तो चलना पड़ता ही है, लड़खड़ा के चलो, संभल के चलो, या फिर कैसे भी चलो, जिंदगी है तो चलना पड़ेगा, जिंदगी है तो जीना पड़ेगा। कुछ लोग उसको बेकार वाली जिंदगी जीते हैं और कुछ लोग उसको सोनो शान और शौकत के साथ जी लेते हैं।
जीना सबको है, तो कैसे जीना है यह आप पे डिपेंड करता है। आप जितनी मेहनत करोगे उतना ज़्यादा सफल हो जाओगे। मेहनत का मतलब है जितने अच्छे से पढ़ाई करोगे। मैं बार बार हमेशा ये बात आप लोगों को बोलता हूँ कि जब भी क्लास में आए ईमानदारी के साथ पढ़ाई करें। मैं सभी को बोलता हूँ कि ईमानदारी के साथ पढ़ाई करें। एक बात और भी मैं बोलना चाहूँगा कि जो इज्जत एक पढ़े हुए इंसान को मिलती है इस दुनिया में, वो इज्जत किसी को नहीं मिलती। जो इज्जत एक टीचर को मिलती है इस जहां में, इस समाज में, वो शायद किसी को नहीं मिलती, है ना। तो इसलिए आपको पढ़ना है, मेहनत करना है। जब आप पढ़ के कुछ बनोगे तो उसकी एक अलग वैल्यू होगी, है ना। करेक्ट। चलें शुरू करें। चलिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि भाई मानव नेत्र क्या होता है। सिंपल सी बात है, पहली लाइन हेडिंग डालना है मानव नेत्र। क्या क्या पढ़ना है बता दिया मैंने आज। सो मानव नेत्र एक अत्यंत क्या है, मूल्यवान है। इतना ज्यादा मूल्यवान ये हमारा क्या है, एक प्रकार का ज्ञानेंद्रिय है। और ये सुग्राही, ये सुग्राही का मतलब सेंसिटिव। अगर ऐसे मैं अभी हाथ चश्मा उतारूं और ऐसे उंगली पास में ले जाऊंगा, अपने आप ही आंख ना बंद हो जाएगी। तो इतनी ज्यादा सेंसिटिव है। और साथ ही साथ हमारे लिए किसका किसका काम करती है, कैमरे का काम करती है। अगर ये कैमरा ना हो तो इसका पिक्चर हमें दिखाई नहीं देगा, आप दिखाई नहीं दोगे, ये कैमरा नहीं दिखाई देगा, लैपटॉप नहीं दिखाई देगा, ये नीचे लाइट नहीं दिखाई देगी मुझे। तो ये किसका काम करती है, ये कैमरे का काम करती है। तो मानव नेत्र क्या है, एक सुग्राही और मैं बोल सकता हूं कि मूल्यवान एक ज्ञानेंद्रिय है। ये कैमरे की तरह कार्य करती है और हमें ये इस अद्भुत संसार को देखने में क्या करती है, मदद करती है। रंग बिरंगी चीज़ों को देखने में मदद करती है। कौन मदद करता है, ये हमारी मानव नेत्र मदद करती है। ठीक है, ये चित्र आपके सामने बना तो है, बट बहुत सारे बच्चे इसको बना नहीं पाते कॉपी पे, तो मैं बना के दिखाऊंगा आप लोगों को, क्योंकि चित्र ही इंपॉर्टेंट है, उसी में सारी चीजें समझ में आएंगी। सो आर you ready? सारे बच्चे रेडी ना? चलो, जिस तरीके से मैं चित्र बना रहा हूं इसी तरीके से सारे के सारे रेडी हो जाएं और सारे के सारे मेरे साथ साथ बनाएंगे, देखेंगे। और मैं चित्र बनाने नहीं जा रहा हूं, एक एक डेफिनेशन भी उसी में क्लियर करता जाऊंगा, ताकि पीछे जब नोट्स पढ़ूंगा ना तो बड़े आराम से समझ में आएगा। देखो ध्यान से, सबसे पहले ये मानव नेत्र, आप ध्यान से देखोगे इसमें तीन लाइन दिखाई दे रही होंगी, एक सफेद है, एक लाल है, एक उसके बाद पीली है। ठीक है, तो जो इसमें ये आपको सफेद कलर की ऐसे दिखाई दे रही है, ये इस तरीके से है बच्चों, ध्यान से देखिए ऐसे है। ठीक है, अब उसके बाद एक और है जो कि कैसी है, वो हमने दिखा दी कैसी है, लाल कलर की, बट मैं उसको भी लाल कलर का बना लेता हूं, बट वो लाल होता नहीं, कलर ऐसा कुछ नहीं है। तो ये दो आपको यहां दिखाई दे रही है, दो तरीके की, ये क्या है, इस तरीके से ये दो परतें दिखाई दे रही हैं, करेक्ट? दो आपको ऐसे परत दिखाई दे रही हैं, जो कि पहली हमारी जो पहली परत है जो सबसे ऊपर है, इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? इसको बोलते हैं दृढ़ पटल। क्या बोलते हैं बच्चों? दृढ़ पटल। ध्यान से सुनना मेरी बात, इसको क्या बोलते हैं? दृढ़ पटल। और ये बहुत ज़्यादा क्या होती है? दृढ़ होती है। और ये क्या करती है? ये हमारी आंख की रक्षा करती है। तो पेपर में आ गया कि वो क्या होता है दृढ़ पटल। तो देखो नोट्स की टेंशन नहीं लो, पहले समझ लो दृढ़ पटल क्या है। नेत्र का गोला बाहर से एक दृढ़ अपारदर्शी श्वेत परत से ढका होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? दृढ़ पटल कहते हैं। जिसे बच्चों क्या कहते हैं? दृढ़ पटल कहते हैं। तो ये जो ऊपर आपको दिखाई दे रही है क्या है? दृढ़ पटल। इसके बाद ये आगे से कैसी होती है? उभरी हुई होती है। तो देखो मैं आगे से कैसा बना रहा हूं बच्चों, आगे से इसको मैंने उभरा हुआ बना दिया ऐसे, देखो आगे से उभरा हुआ बना दिया सर ने। उसके बाद यहां से कैसी होती है? यहां से प्रकाश सिराएं जो है वो निकली होती है ऐसे ऐसे। देखो हमने प्रकाश सिराएं जो है नीचे निकाल दी। तो इनको कैसे निकाल सकते हो? इनको ऐसे निकाल सकते हो ऐसे, ठीक है बच्चों, ऐसे निकाल सकते हो इनको, करेक्ट। ये हो गई हमारी क्या? प्रकाश सिराएं, प्रकाश सिराएं, करेक्ट, किसी को कोई समस्या नहीं है। ये हो गई प्रकाश सिराएं, ठीक है। अच्छा, इन प्रकाश सिराओं का काम क्या है सर अभी बिल्कुल बताएंगे। दृढ़ पटल समझ में आ गई। इस दृढ़ पटल के नीचे एक और भी पटल होती है और उस पटल को कहते हैं हम लोग कोरोइड। क्या बोलते हैं बच्चों? कोरोइड या कोराइड भी बोल देते हैं, ठीक है, या कोरोइड ही लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, कोरोइड का काम क्या है पहले बता दूं, ये काले रंग की होती है। जब सूर्य का प्रकाश इसके अंदर जाता है तो ये सारे सारे प्रकाश को अंदर ही रोक लेती है, समा लेती है प्रकाश को अंदर। तो जब प्रकाश जाएगा, मान लो आपके कमरे के अंदर बहुत सारे कांच भरे शीशे लगे हैं और प्रकाश ऐसे झम से अंदर जाएगा तो क्या होगा बोलो? अंदर ही प्रकाश क्या करेगा? ऐसे टकराएगा, फिर ऐसे टकराएगा, ऐसे टकराएगा। और सोचो रूम के अंदर काले काले पर्दे लगा रखे हैं, जितना प्रकाश जाएगा काला पर्दा कहेगा आओ आ जाओ, प्रकाश को अवशोषित करके वो अपने पास रख लेगा। इसका मतलब इसका काम क्या है? जो प्रकाश अंदर जाएगा उसको क्या कर लेगा? अवशोषित कर लेता है, करेक्ट। तो जो भी प्रकाश जाएगा उसको अवशोषित करने का काम कौन करेगा? कोरोइड करेगा। चलिए नोट्स पे आके समझते हैं इसको। हमने बोला कि नेत्र का गोला बाहर से एक दृढ़ अपारदर्शी श्वेत परत से ढका होता है जिसे दृढ़ पटल कहते हैं। कोरोइड, दृढ़ पटल के नीचे काले रंग की एक झिल्ली होती है जिसे हम लोग कोरोइड कहते हैं। और इसका काम क्या है? प्रकाश को शोषित करके प्रकाश के आंतरिक परावर्तन को रोकना, मतलब अंदर प्रकाश टकराए नहीं, इसलिए हम लोग यहाँ पे एक परत बना देते हैं। समझ में आ गई दो बातें। चलो अब इसके बाद एक और परत होती है इसमें, है ना, एक और परत भी होती है। तो ये कैसी होती है सर? मैं बनाने जा रहा हूं, बहुत अच्छे से देख लेना आप लोग। एक और ऐसे परत सर ने बना दिया, ऐसे ऐसे, ठीक, एक और परत बना दिया सर ने। ये जो परत बनाई हमने येलो कलर वाली, इसको हम लोग बोलते हैं कि ये रेटिना है। और वास्तव में जानते हो क्या होता है? एक तरह की झिल्ली होती है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है रेटिना क्या है। रेटिना क्या होता है बच्चों? एक झिल्ली होती है और इस झिल्ली का काम क्या है, इस झिल्ली का जो है वो काम क्या है, ठीक है, झिल्ली का काम है कि ये झिल्ली, इसी झिल्ली पर, इसी रेटिना पर क्या बनता है, क्या बनता है? प्रतिबिंब बनता है। इसके सामने जो खड़ा होगा उसका प्रतिबिंब कहां बनेगा? इस रेटिना पर बनेगा। करेक्ट। चलिए रेटिना को पढ़ लेते हैं। रेटिना क्या है? उन्होंने बोला कि कोरोइड के नीचे, मतलब इस झिल्ली के नीचे नेत्र के सबसे भीतर एक पारदर्शी झिल्ली लगी होती है। कैसी होती है? पारदर्शी होती है, जिसे रेटिना कहते हैं। प्रकाश सिराओं की एक फिल्म होती है। जो ये रेटिना होती है ना, ये प्रकाश सिराओं की क्या होती है? एक तरीके की फिल्म। फिल्म मतलब होता है झिल्ली, जिसमें क्या बनेगा? प्रतिबिंब आके बनेगा। और एक फिल्म होती है। ये सिराएं वस्तुओं के प्रतिबिंबों के रूप में अंग का आकार और ज्ञान, मतलब वो कैसा प्रतिबिंब बना है, सारा ज्ञान कहाँ करा देती है? हमारे मस्तिष्क को करा देती है। तो अभी तक क्या पढ़ा बोलो? तीन बातें। पहली बात, दृढ़ पटल क्या होता है? नेत्र के ऊपर खोखले गोले के ऊपर एक आवरण चढ़ा होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? दृढ़ पटल कहते हैं। ये बात पढ़ा। फिर उस दृढ़ पटल के नीचे क्या होता है? कोरोइड होती है, जो कि क्या होती है? एक प्रकार की काले रंग की परत होती है जो प्रकाश के परावर्तन को क्या करती है? रोकती है। डन, ये आ गया समझ में। रेटिना क्या है? कोरोइड के नीचे एक और प्रकाश सिराओं की झिल्ली बनी, प्रकाश सिराओं से बनी हुई एक झिल्ली लगी होती है जिस पर प्रतिबिंब बनता है, और यही प्रतिबिंब का ज्ञान प्रकाश सिराएं जाती हैं हमारे यहां से आंख से आई और मस्तिष्क तक चली गई, और ये हमारे मस्तिष्क को ज्ञान कराएंगी कि बना कैसा है प्रतिबिंब। काला है, सामने से गोरी सी लड़की आ रही है, पीछे से काला सा लड़का आ रहा है, इसका सबका ज्ञान कौन कराएगा? ये हमारी रेटिना पे बनी हुई रेटिना जो है उसमें जो प्रकाश सिराएं हैं वो ज्ञान कराएंगे। करेक्ट। मुझे नहीं लगता कि एक परसेंट भी कोई भी समस्या नहीं है। पारदर्शी मतलब आर पार, करेक्ट। पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंट, यस। पारदर्शी नहीं पता क्या? इतना तो पता ही होगा कि पारदर्शी मतलब transparent. Correct correct correct, okay. चलो बहुत बढ़िया, चलिए आगे चलते हैं। इतना तो हमने डिस्कस कर लिया, हमें ये सारी चीजें समझ में आ गई। अब हम इसके बाद पढ़ते हैं कि कॉर्निया क्या होता है। ठीक है, कॉर्निया क्या होता है? देखो आगे का जो उभरा हुआ भाग आपको दिखाई दे रहा है, ये जो उभरा हुआ जितना हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, कॉर्निया वो वो चीज होती है जो मेरी आंख में ऐसे खुली हुई आपको देख सकते हो। भाई इसके अंदर भी तो होगी, लेकिन ये आंख मेरी जितनी आपको दिखाई दे रही आगे का उभरा हुआ हिस्सा, इसे हम लोग क्या कहते हैं? कॉर्निया कहते हैं। ठीक। और ये जो आपको काला काला दिखाई दे रहा है, ऐसे देखो, ये पूरा काला काला हिस्सा आपको मेरी आंख में पूरा काला, पूरा काला, वो हमारा क्या है? कॉर्निया है। प्रकाश क्या होता है? यहीं से अंदर जाता है।
तो ये क्या हो गया बच्चों, ये हमारी क्या हो गई, कॉर्निया हो गई। यहां तक समझ में आ गया, किसी को कोई समस्या नहीं है, बहुत बढ़िया आ गया, अच्छे से समझ में, बहुत अच्छे से समझ में आया। तो कॉर्निया क्या होता है, मानव नेत्र के आगे का उभरा हुआ हिस्सा जहां से प्रकाश प्रवेश करता है उससे हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्निया कहते हैं। अभी मैं परिभाषा बता दूंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो कॉर्निया भी समझ में आ गया। अब कॉर्निया के बाद आपको क्या पढ़ना है, कॉर्निया के बाद आपको पढ़ना है आइरिस, ठीक है। अब उसके बाद आइरिस क्या होता है, देखो कॉर्निया का नोट्स, गोले के सामने का भाग पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंट उभरा हुआ होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्निया कहते हैं। नेत्र में प्रकाश इसी से होकर अंदर जाता है। उसके बाद आइरिस की बात करते हैं। कॉर्निया के पीछे एक रंगीन अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है जिसे क्या कहते हैं, आइरिस कहते हैं। ध्यान से हमारी बात को सुनना, कॉर्निया के पीछे, ठीक है, ध्यान से सुनिए, यहां हम दिखाते हैं आपको, यहां पे ये कॉर्निया हो गया आगे उभरे का हिस्सा, यहीं पर एक झिल्ली होगी, यहां पर एक झिल्ली होती है, ऐसे लेयर बनी होती है जो अपारदर्शी है, ठीक है। तो वो क्या, क्या कहलाती है हमारी, वो कहलाती है हमारी आइरिस। क्या कहलाती है, आइरिस कहलाती है, ठीक। ये हमारी क्या कहलाती है, आइरिस कहलाती है। अब आइरिस का मतलब ये जो काला काला आपको हिस्सा दिखाई दे रहा है ना, ये होती है। और ये आइरिस जो होती है ना वो कैसी होती है, ध्यान से हमारी बात को सुनिएगा प्लीज। आइरिस क्या होता है, रंगीन होती है। ये कैसी होती है, कलर होती है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों की आंखें ना हरी होती हैं, किसी की नीली होती हैं, किसी की काली होती हैं एकदम। ये सब किस पे डिपेंड करता है, आइरिस पे। तो ये क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया है कि हमारी आंख में रंगीन जो भाग होता है उसको क्या कहते हैं, आइरिस कहते हैं, जो कलर होता है, है ना, आइरिस। और ये अपारदर्शी होता है, झिल्ली का पर्दा होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, आइरिस। अच्छा मेरी बात को ध्यान से सुनो, हमारी आंख को जरा आप गौर से देखिए ऐसे, हमारी आंख में आपको क्या दिखाई देगा, पूरा कुछ काला काला हिस्सा दिखाई देगा। अपना ही आंख ना शीशे पे देखना जाके, तो जो पूरा पूरा काला पार्ट होता है उसके बीच में आपको एक और भाग दिखाई देगा जो थोड़ा सा आपको डॉट जैसा दिखाई देगा, बिंदु जैसा, वो, वो कहलाता है कुछ और। आइरिस जो पूरा काला दिखाई दे रहा है ये हमारा आइरिस हो गया इधर, ठीक। और इसके अंदर बीच में, बिल्कुल एक बीच में एक छेद जैसा होता है, वास्तव में छेद नहीं होता बट बिल्कुल बीच बीच में एक छोटा सा बिंदु दिखाई देगा जो कि एकदम काला होगा, उसे क्या कहेंगे, उसे कहते हैं हम लोग पुतली या फिर नेत्र तारा। तो जैसे मान लो हमने बोला कि ये हमारा चित्र हो गया ना, अब यहां पे, यहां पे हमारे पास, यहां पे जो है बच्चों ये हमारी हो गई पुतली, यहां पर होगी पुतली, छोटा सा एक छेद होगा जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, पुतली, यहां पर बीच में, आइरिस के बीच में, पुतली या पुतली को हम लोग नेत्र तारा भी कहते हैं। नेत्र तारा जो हमारी आंख में प्रकाश जाता है ना, वो पुतली से होकर ही जाता है। और पुतली का काम बहुत बढ़िया है। पूछा जाता है क्वेश्चन कि जब हम अंधेरे कमरे में जाते हैं तो जो चीज़ फैल जाती है, अंधेरे कमरे में जाओगे पुतली फैल जाएगी, बाहर आओगे पुतली सिकुड़ जाएगी। तो पुतली जब सिकुड़ती है ना तो हमारी आंख भी क्या होती है, ऐसे बोलेंगे देखो देखो आंखें नहीं खुल रही इसकी, धूप में चश्मा ऐसे ऐसे होता है, सेल्फी लेने के लिए जब ऐसे बढ़ाते हो सामने सूरज होता है तो आपकी आंखें ना बहुत सिकुड़ने लगती हैं। कौन सिकुड़ता है? पुतली। कहें सर दिखाई नहीं दे रहा, धूप लग रही है, तो वो किसकी वजह से होता है? पुतली की वजह से होता है, नेत्र तारा। तो बहुत अच्छे से समझो, बहुत प्यार के साथ बता रहा हूँ बेटा, बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। आगे मेरी बात समझ में, आगे चले हम लोग, चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अब उसके बाद हमने पुतली समझ लिया, ये सारी चीज़ें समझ ली। अब इनकी जरा एक बार डिफिनेशन यहाँ देख लेते हैं। पुतली क्या है? इस पर्दे के बीच में देखो, अभी नोट मत करो, स्क्रीनशॉट लेने के लिए मैं हट जाऊंगा, एक एक पेज का स्क्रीनशॉट करवा दूंगा। तो मैंने बोला कि इस पर्दे के बीच में एक छोटा सा छिद्र होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं? पुतली अथवा नेत्र तारा कहते हैं। पुतली की एक विशेषता होती है कि अधिक प्रकाश में अपने आप छोटी हो जाती है और अंधकार में ये अपने आप बड़ी हो जाती है। अतः प्रकाश उतना ही अंदर रह जाएगा जितना उसको जरूरत है, इसीलिए प्रकाश सीमित मात्रा में नेत्र में प्रवेश कर पाता है। बोलो यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं, बड़े प्यार से समझ में आ गया होगा, ठीक। अभी स्क्रीनशॉट लेने का मैं पूरा टाइम दूंगा। चलिए ये समझ में आ गया, पुतली भी समझ लिया, नेत्र तारा भी समझ लिया। अब हम समझते हैं नेत्र लेंस क्या होता है, है ना। अब हम समझते हैं कि ये हमारा क्या नेत्र लेंस क्या होता है, ध्यान से समझना। अब इसी के बीच में एक लेंस लगा होता है और जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेत्र लेंस। देखो ऐसे लगा होता है, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, जैसे मैं बना रहा हूं आप भी बना सकते हो, ठीक। नेत्र लेंस क्या होता है इसे समझने की कोशिश करते हैं। देखो ये नेत्र लेंस, ठीक। अच्छा ये लेंस कैसा होता है? लेंस ये उत्तल लेंस होता है। कैसा होता है बेटा? उत्तल लेंस होता है। और ये जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेत्र लेंस बोलते हैं। ये कैसा होता है, इसका नेचर कैसा होता है? अभिसारी। अभिसारी का मतलब प्रकाश की किरणों को एक जगह पे ये इकट्ठा करता है। हमने पढ़ा भी है, पिछले चैप्टर में भी पढ़ रखा है कि ये अभिसारी लेंस होता है। प्रकाश किरणें जितनी आएंगी सबको एक जगह पे ये मिला देगा, ठीक। तो ये जब कोई मनुष्य स्वस्थ होता है, नौजवान यंग एकदम, तो अभी प्रकाश की किरण जब आएगी तो आने के बाद ये सारी प्रकाश किरणों को यहां पे लाके इकट्ठा कर देता है ऐसे।
यहां पे लाके क्या कर देता है, इकट्ठा कर देता है। ऐसे लाएगा, यहीं पे सब मिला देगा आके, और जो ये मिला देता ना, इस बिंदु का भी कुछ नाम है, अभी बताऊंगा मैं। तो सारी के सारी प्रकाश किरणें लाएगा, यहीं पे बना देगा, और यही हमारा पर्दा, और पर्दे पे क्या बन जाता है, प्रतिबिंब बन जाता है। तो ये हमारा नेत्र लेंस होता है। किसका बना होता है ये, किसका बना होता है? ये मांसपेशियों का बना होता है। और उसके बाद फिर से मेरी बात को सुनना, ये जो नेत्र लेंस होता है ना, इसका कुछ अपवर्तनांक होता है। ये मत सोचना सर कांच का बना होगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं इसके बारे में बताता हूं, एक एक चीज आपको बताता हूं बहुत अच्छे से। देखो, आइरिस के ठीक पीछे नेत्र लेंस लगा होता है, जिसे आई लेंस भी अंग्रेजी में कहते हैं। इस लेंस के पिछले भाग की वक्ता त्रिज्या छोटी होती है और अगले भाग की वक्ता त्रिज्या बड़ी होती है। इसका मतलब समझ लो, जैसे देखो ये लेंस हम लोग ऐसे पढ़े हैं अभी, उत्तल लेंस, ये आपके काम की चीज है। इधर जो जब ये लेंस बनाया गया होगा तो यहां पर कार रखा होगा, ऐसे लगाया होगा चाप, और यहां पर कार रखा होगा, ऐसे चाप लगाया होगा। तो जो इसके पीछे का हिस्सा होता है ना, उसकी त्रिज्या क्या होती है बच्चों, छोटी होती है, और आगे वाले का हिस्सा क्या होती है, त्रिज्या बड़ी होती है। इसका मतलब जो आगे वाले की ये वाली दूरी होती है ये बड़ी होगी, और ये वाली दूरी क्या होगी, छोटी होगी। कहने का ये मतलब है कि देखो ये जब है, ये ये वाली दूरी कैसी होगी, ध्यान से समझिएगा, ये वाली दूरी ने कहा आगे वाली दूरी बड़ी है और पीछे वाली दूरी कैसी है, छोटी है। अगर ये वाली दूरी छोटी है, इसका मतलब इधर से ज्यादा आगे से मोटा होगा और पीछे से पतला टाइप का होगा। कहने का मीनिंग है कुछ ऐसा होता है, पीछे से थोड़ा सा दबा हुआ, आगे से ज्यादा उभरा हुआ, ठीक है। बाकी इतना डीप में नहीं जाना फिलहाल, ठीक है, आप नहीं भी लिखोगे इसको तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद ये कई परतों से मिलकर बना होता है, ऐसा नहीं है कि बस एक ही चीज है उसी से मिलकर बना है, नहीं नहीं, परतों से मिलकर बना है। और जो अपवर्तनांक बाहर से भीतर की ओर बढ़ते जाते हैं, ये लाइन आपको कहीं नहीं मिलेगी, मैं बहुत अच्छे से ढूंढ के लाया हूं कि जैसे मान लो ये आई हो गई, ठीक, ये हमारी आंख हो गई, इसमें जो लेंस लगा है, यहां अपवर्तनांक कुछ और होगा, यहां अपवर्तनांक कुछ और होगा, यहां कुछ और होगा, यहां कुछ होगा, लेकिन हमको ना एक चीज से मतलब है कि बीच में कितना होगा। और यहां पे अपवर्तनांक जो होता है वो लगभग एक दशमलव पांच होता है, लगभग एक दशमलव पांच होता है, ठीक। मैं देख लेता हूं नोट्स में मैं क्या लिख के लाया हूं, एक दशमलव चार चार होगा, एक दशमलव चार चार, ठीक। तो इसको भी लिख सकते हो कि इसका अपवर्तनांक कितना होता है, एक दशमलव चार चार। क्लियर हुआ, यहां तक समझ में आ गया, डन, किसी को कोई दिक्कत नहीं सारे बच्चों, आ गया ना समझ में? चलिए, लेंस अपने स्थान पर मांसपेशियों के बीच में जो है वो क्या होता है, टिका होता है। देखो ये मांसपेशियां हैं, देखो हमने बनाई ऐसे करके, इनके बीच में क्या है? टिका है। ये अपने आप एडजस्ट करता है। इसका काम क्या है? फोकस दूरी को बहुत जल्दी बदल लेता है। फोकस दूरी को जल्दी बदलता है मीन्स कि ये अपने आप, जैसे मान लो मैं ऐसे सामने कोई आ रहा है उनको देख रहा हूं, अचानक से कोई बगल में आ गया उनको देखने लगा, तो कितनी जल्दी फोकस दूरी को बदल लेता है। मैं ऐसे देख रहा हूं, सबको लग रहा है कि मुझे देख रहे हैं, नहीं मैं तो नीचे देख रहा हूं। तो ऐसा इसलिए होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये अपनी बहुत जल्दी से फोकस दूरी को बदल लेता है। बोले यहां तक किसी भी बच्चे को अगर समस्या हुई हो तो बताएंगे आप लोग। आ गया सारे बच्चों को समझ में? बता दो एक बार सारे के सारे, ठीक है। अरे स्क्रीनशॉट अभी ले लेना यार, क्यों परेशान हो, अभी तो हम डिस्कस कर रहे हैं ना, करने दो मुझे, ठीक है, अभी तो करने दो ना। अगर आपको ज्यादा जल्दी है तो बताइए मुझे फिर, है ना। आगे चले हम लोग, चलिए अब देखो होता क्या है कि ये आइरिस हो गई और ये लेंस हो गया। इस आइरिस और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है। क्या भरा होता है बच्चों? आइरिस और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है, ऐसे जैसे मैं देखो अभी भर दूंगा इसमें, ये आइरिस और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है, यहां से लेकर यहां तक। और ये द्रव कैसा होता है? नमकीन होता है। नमकीन क्यों होता है सर? देखो अगर ये नमकीन है तभी तो आप जब आंसू आते हैं तो आपको आंसू कैसे लगते हैं? नमकीन नमकीन लगते हैं कि नहीं लगते हैं बोलो? ऐसे आंसू पी जाते हो जब तुम लोग कभी कभी ज़्यादा दुख दर्द होते हैं तो, तो ये नमकीन लगता है कि नहीं बोलो? दुख दर्द हुआ है कभी? तो ये क्या हो गया, ये नमकीन जैसा होता है। और इसमें जो ये द्रव भरा होता है ना, ये इस द्रव का एक नाम है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? जलीय द्रव। ये थोड़ा नमकीन होता है, है ना, लेकिन ये बताऊं ये थोड़ा सा तनु है। क्या होता है? थोड़ा तनु होता है। लेकिन यहां पर भी क्या होता है, आंख के अंदर भी एक द्रव भरा होता है, ऐसे अंदर द्रव भरा होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? कचाभ द्रव। बोलो यहां तक क्या समझ में आ गई मेरी बात? इसको क्या बोलते हैं? कचाभ द्रव। तो इतने सारे पॉइंट्स मैंने बता दिए कि दृढ़ पटल क्या है, कोरोइड क्या है, रेटिना क्या है, प्रकाश सिराएं के बारे में बताया, नेत्र लेंस क्या है, पुतली बताया, आइरिस बताया, कॉर्निया बताया, सारी चीजें सर ने बता दी, बहुत प्यार से सारी चीजें बता दी, ठीक है। आगे मेरी बात समझ में, आप सुनो मेरी बात, कुछ अभी दो पॉइंट और रह गए। अब क्या रह गया सर? देखो यहां पे एक बिंदु होता है, रेटिना पर स्थित वह बिंदु जहां पर वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट बनता है उसे पीत बिंदु कहते हैं। फिर से सुनिएगा, रेटिना पर स्थित वह बिंदु जहां पर वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट बनता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग पीत बिंदु कहते हैं। तो ये हमारा क्या है? ये पीत बिंदु है।
है ना, ये पीत बिंदु हो गया। रेटिना को छेद कर ये मांसपेशियां, सॉरी मांस सॉरी प्रकाश सिराएं, रेटिना को छेद कर ये प्रकाश सिराएं, मांसपेशी भी लिख सकते हो, ये प्रकाश सिराएं, रेटिना को छेद कर ये प्रकाश सिराएं जहां से मस्तिष्क की ओर जाती हैं, उस बिंदु को, यहां पर एक बिंदु होता है, उसे हम अंध बिंदु कहते हैं। जब आदमी अंधा हो जाता है ना, तो उसका प्रतिबिंब इसी बिंदु पर बनने लगता है। बोलो यहां तक क्या समझ में आ गई बात, मजा आ गई? चलो स्क्रीनशॉट ले लो, बना लोगे आप कॉपी पे इसको, स्क्रीनशॉट ले लो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी मुझे जहां तक लगता है। आ गया समझ में, है ना? और यही सब जाके ट्वेल्थ में भी पढ़ोगे बाद में, है ना। स्क्रीनशॉट ले लिया, चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये पहला पेज, दृढ़ पटल, कोरोइड, रेटिना, फिर उसके बाद कार्निया, आइरिस, पुतली, नेत्र तारा, नेत्र लेंस, ये बताया सर ने, जलीय द्रव, कचाप द्रव, अंधबिंदु, पीत बिंदु, ये भी सारा का सारा बता दिया हमने, बोलकर बता दिया कि जिस स्थान पर प्रकाश सिराएं रेटिना को छेद कर मस्तिष्क में जाती हैं उस स्थान पर प्रकाश का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और हम लोग उसको अंध बिंदु कहते हैं। और रेटिना के बीचों बीच में एक पीला पीला भाग होता है जहां पर प्रतिबिंब अधिक स्पष्ट बनता है, उसे हम लोग पीत बिंदु कहते हैं। चलें अब एक काम करते हैं, जैसे हमने इतना सारा पढ़ लिया तो एक बार जल्दी से सारे बच्चे चैट में आग लगा दें तो मुझे अच्छा लगेगा थोड़ा सा। अभी आज थोड़ा परफेक्ट, मतलब मुझे अच्छा फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि मैं सही फील कर पा रहा हूँ। चलो सबसे पहले मुझे ये बताओ, सारे के सारे बच्चे, जितने सारे हमारे सारे बच्चे हैं, क्या समझ में आया आप लोगों को यहाँ तक? कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना? सब कुछ आ गया समझ में? देखो सबसे पहले सारे पॉइंट को एक एक बार डिफाइन कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा कि भाई मानव नेत्र क्या है, अत्यंत मूल्यवान और सुग्राही क्या है, ज्ञानेंद्रिय है। फिर मैंने पढ़ा कि नेत्र का गोला, उसके ऊपर की परत दृढ़ पटल कहलाती है, नेत्र का गोला जिससे बना होता है। उसके अंदर एक दूसरी परत है जिसे हम लोग कोरोइड कहते हैं। कोरोइड क्या होती है, काले रंग की होती है, प्रकाश जितना इसके अंदर जाता है सारा का सारा क्या कर लेती है, अवशोषित कर लेती है और आंतरिक परावर्तन को रोकती है। तीसरी चीज हमने पढ़ी रेटिना। रेटिना क्या होती है, ये मांसपेशियों की बनी हुई एक झिल्ली मतलब फिल्म होती है। जो फिल्म का काम क्या होता है, ये अभी खत्म नहीं हुआ है सेशन यार, जाओ मत, अभी तो हमने सिर्फ शुरू किया है बेटा, अभी तो हमको दृष्टि दोष पढ़ने हैं, कहाँ चले तुम? हाँ, रेटिना के बारे में क्या पढ़ा? रेटिना के बारे में हमने पढ़ा कि रेटिना क्या है। रेटिना एक प्रकार की झिल्ली है, जिस फिल्म है या झिल्ली बोल सकते हो, जिस पे क्या बनता है, जिस पे प्रतिबिंब बनता है।
उसके बाद ये अपारदर्शी होती है, है ना, सॉरी पारदर्शी होती है, प्रकाश इससे चला जाता है। फिर आंख के आगे हिस्से में चले गए, आगे का उभरा हुआ हिस्सा कॉर्निया कहलाता है। कॉर्निया के ठीक पीछे एक झिल्ली होती है जो कि रंगीन होती है, अपारदर्शी होती है, जिसे आइरिस कहते हैं। फिर हमने पढ़ा कि नेत्र तारा क्या है, है ना। हमने बोला कि भाई आ, कॉर्निया के आगे का वह हिस्सा जहां जो काला होता है और आइरिस के ठीक बीचों बीच में एक छेद होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, नेत्र तारा या पुतली कहते हैं। फिर हमने पढ़ा कि कॉर्निया के पीछे, कॉर्निया के पीछे मांसपेशियों से जकड़ा हुआ एक लेंस लगा होता है जो अभिसारी लेंस होता है, जिसे हम लोग नेत्र लेंस कहते हैं। ये फोकस दूरी को बहुत जल्दी क्या करता है, समायोजित कर लेता है, मतलब कम ज़्यादा कर सकता है। मैं जैसा अभी देख पा रहा हूँ 346 लोग इस सेशन को अभी तक देखते हुए देखने के लिए आए। और सोचिए अगर 346, यही 346 जब पेपर होगा ना, तो देखना 346 में 300 रहेंगे यहाँ पे, तब नहीं छोड़ के जाएंगे। तो किसका नुकसान कर रहे हो? अपना। किसके साथ खेल रहे हो? अपने माँ बाप के साथ। किसका पैसा बर्बाद कर रहे हो? अपने माँ बाप का। और जब यही पैसा आप खुद अपने बच्चों के लिए खर्च करोगे तब पता चलेगा पैसे की औकात क्या होती है। सही बोल रहा हूँ बच्चों? अभी तो कह रहे सर बड़ी बड़ी बातें मार रहे हो, हैं? ऐसा नहीं है। अगर ऐसा मन में आया आपके तो नहीं। जब ये बड़े हो गए ना थोड़ा सा, जब दो चार नन्हे मुन्ने तुम्हारे बच्चे होंगे ना ऐसे, तब समझ में आएगा पैसा क्या चीज़ होती है, पढ़ाई क्या चीज़ होती है। सही कह रहे हो, है ना? तब मज़ा आएगा, तब तब कहोगे सर सही कहते थे। चलो ठीक है, ज़्यादा ज्ञान नहीं देते, पढ़ते हम लोग, है ना। इसके बाद क्या बताया भाई, ये चीज़ें पढ़ ली। फिर हमने बोला कि रेटिना के बीचों बीच एक बिंदु होता है जिसे हम लोग पीत बिंदु कहते हैं, यहीं पे स्पष्ट प्रतिबिंब बनता है। रेटिना को छेद कर प्रकाश सिराएं जिस स्थान से मस्तिष्क की ओर जाती हैं उस स्थान पर मानव नेत्र रेटिना पर बना प्रतिबिंब क्या होता है, रेटिना पर प्रतिबिंब नहीं बनता, या मैं बोलूंगा कि जो बनता है उससे मानव को दिखाई नहीं देता, उससे हम लोग क्या बोलेंगे, उस बिंदु को अंध बिंदु बोलेंगे। तो रेटिना जहां छेद कर जाती हैं, सारी चीजें बता दी। फिर हमने बताया आइरिस और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है जिसे हम लोग जलीय द्रव कहते हैं, और इसके बीच में गाढ़ा गाढ़ा द्रव भरा होता है, गाढ़ा गाढ़ा द्रव भरा होता है जिसे हम लोग कचाब द्रव कहते हैं। ठीक है, ये इसे हम लोग क्या कहते हैं, कचाब द्रव। इतनी सारी चीजें पढ़ ली। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब स्क्रीनशॉट आप लोगों ने ले लिया है, कुछ और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन सारे पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। जितने पॉइंट हमने लिखे हैं दो दो नंबर के तीनों में से कोई ना कोई एक तुम्हारे पेपर में जरूर आएगा, हंड्रेड परसेंट जरूर आएगा, लिख के रख लो कहीं पर। पहला पॉइंट है हमारा समंजन क्षमता। देखो पहला पॉइंट है हमारा समंजन क्षमता। देखो समंजन क्षमता क्या होती है, देखो मानव नेत्र के अंदर एक बहुत बड़ी क्या है, खूबी है कि वो बगल से आने वाली लड़की को भी देख सकता है और इधर से आने वाले किसी दूसरे लड़के को भी देख सकता है। मतलब एक साथ वो सब कुछ देख सकता है। सामने मेरे अभी इधर ब्लैक कलर का पर्दा है, इधर हमारे पास अलमारी है, इधर सामने कैमरा है, सब कुछ मैं एक साथ देख पा रहा हूँ। और सामने से अगर कोई आ रहा हो, दीवार ना हो तो मुझे दीवार के उस पार भी दिखाई देगा। मतलब इतनी जल्दी से अपनी फोकस दूरी को बदल लेता है। अभी मेरे बगल से कोई आ जाए, बोर्ड बंद हो गया, तो मैं कहूँ बोर्ड बंद हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, अचानक से मेरी फोकस दूरी आंख ने अपनी चेंज कर ली और प्रतिबिंब बना दिया कहां पे, रेटिना पे। मतलब वस्तु कहीं भी हो, रेटिना पे प्रतिबिंब बनाएगा। कौन बनाएगा? ये लेंस, आंख का लेंस बनाएगा। इसका मतलब है, देखो वी की वैल्यू तो फिक्स है, मतलब प्रतिबिंब जो है वो आंख के रेटिना पर बनेगा, ये चीज तो फिक्स है ना बच्चों। और यू भी फिक्स है, क्योंकि अगर कोई सामने लड़की खड़ी है जिसे आपको देखना है तो इसका मतलब क्या है कि वो भी फिक्स है। क्या बदल सकते हो कि आपका प्रतिबिंब रेटिना पे ही बने, फोकस दूरी, वो कौन बदल लेता है? मानव नेत्र। तो जो मानव नेत्र होता है ना, अपनी फोकस दूरी को, हाँ अमन सिंह अभी वो मैं पढ़ा रहा हूं, तो जो मानव नेत्र होता है ना वो अपनी फोकस दूरी को बहुत जल्दी परिवर्तित कर लेता है, और इसी क्षमता को मानव नेत्र की क्या बोलते हैं हम लोग, समंजन क्षमता कहते हैं। मतलब अगर कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप लिखोगे कि फोकस दूरी को समायोजित करने की क्षमता लेंस की समंजन क्षमता कहलाती है। डन, क्या कहलाती है? समंजन क्षमता कहलाती है। मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, निकट बिंदु क्या होता है? निकट बिंदु क्या होता है? मान लो हमने चश्मा नहीं लगाया, चश्मा उतार दिया, ठीक, और एक किताब लेके आते हैं, एक कॉपी लेके आते हैं, मान लो एक कॉपी लेके आए हम ऐसे, और मैं इस कॉपी को आराम से ऐसे पढ़ पढ़ पा रहा हूं, और उसके बाद ये यहां से लेकर यहां तक दूरी कितनी है, 25 सेंटीमीटर। तो मैंने बोला कि बिना समंजन क्षमता लगाए, मेरी बात समझिए ध्यान से, कि हम आराम से, हमको कोई जोर नहीं देना पड़ रहा है कि नहीं नहीं भाई मॉडर्न लिखा है दिख नहीं रहा मेरे को, तो बिना समंजन क्षमता लगाए अगर मानव नेत्र आप वस्तु को देख लें, निकट रखी हुई या निकटतम जितनी दूरी को वो देख सकता है, उस दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, मानव नेत्र की सम, वो मानव नेत्र का निकट बिंदु बोलते हैं। करेक्ट? क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग इसको? इसको हम लोग निकट बिंदु बोलते हैं। तो वह न्यूनतम दूरी जहां पर रखी, वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सके, उसको हम लोग निकट बिंदु कहते हैं।
है ना। वह बिंदु जहां से मुझे स्पष्ट दिखाई देगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, वो न्यूनतम बिंदु होगा। कितना होता है? ये होता है 25 सेंटीमीटर। तो आपने नोट कर लिया कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है बोर्ड पेपर में और इससे आसान कोई क्वेश्चन नहीं मिलता। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है बच्चों कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है। नोट कर लो, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन में कभी-कभी आपको घुमाने के लिए ऐसा कर देते हैं कि इसकी जगह पे लिख देते हैं 0.25 मीटर, ठीक है। तो है ये उतना ही, क्योंकि आप इसको 100 से गुणा करोगे तो ये क्या बन जाएगा, 25 सेंटीमीटर बन जाएगा। करेक्ट? आ गई ना प्यारे बच्चों बात समझ में? चलो बहुत बढ़िया। देखते हैं अभी हमारे साथ शिवम है, रोहन है, अमित मौर्य है, आस्था है, कोमल है, कैफ खान है, शिवम प्रजापति। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलो इसी तरीके से दूर बिंदु, बिना समंजन क्षमता लगाए मानो जितनी दूरी तक स्पष्ट देख सकता है, जितना अधिकतम देख सकता है, कितना देख सकता है, अनंत। तो इन्होंने बोला वह दूरतम बिंदु या दूरस्थ बिंदु कर सकते हो जिस तक कोई भी नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट जो है वो देख सकता है, नेत्र का दूर बिंदु कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? दूर बिंदु कहलाता है। सामान्य नेत्र के लिए यह कितनी दूरी पर होता है? अनंत दूरी पर होता है। बोलो यहां तक क्या आप लोगों को मेरी बात समझ में आ गई है? चलिए जल्दी से एक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, जल्दी से प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट जल्दी से, फिर मैं आगे कंटिन्यू करूं। अभी हम लोग 91 लोग अभी इस सेशन को देख रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलो देखो अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना, बहुत प्यार के साथ सुनना। आप लोग ये जो मेरे से चैप्टर पढ़ रहे हो, इस चैप्टर को अगर आप कहीं और पढ़ने के लिए जाओगे आपको समय लगेगा बहुत ज़्यादा। एक दिन में मानव नेत्र, फिर एक दिन में दृष्टि दोष, फिर आगे छोटे छोटे क्वेश्चन। तो अभी ना देखो मैं कितने प्यार से कितनी सारी चीज़ें मैंने खबर कर दी और अभी सिर्फ 40 मिनट का सेशन हुआ है। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि भाई बहुत कम टाइम में मैंने बहुत सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश की, करेक्ट है ना। और हम आपके साथ दिल से जुड़े हैं तो मुझे मज़ा भी आता है बहुत अच्छा पढ़ाने में भी। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया है, आगे बढ़ते हैं और अब समझते हैं हम लोग दृष्टि दोष और उनका निवारण, ठीक है। तो आपके क्लास में कितने प्रकार के दृष्टि दोष हैं, है ना। तो सबसे पहले तो मुझे यही पढ़ना पड़ेगा कि दृष्टि दोष आखिर होता क्या है, है ना। तो इसमें पहली लाइन कि जब, बहुत अच्छे से मेरी बात को सुनिएगा, कि जब, जब मानव को जब मानव के नेत्र के सामने रखी वस्तु, नेत्र के सामने रखी वस्तु, सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब, का प्रतिबिंब रेटिना पर नहीं बनता है, रेटिना पर नहीं बनता है, तो क्या होता है बच्चों? रेटिना पर नहीं बनता है तब नेत्र में दोष पाया जाता है। बात समझ में आ गई? क्या पाया जाता है? दोष पाया जाता है। तो अगर रेटिना पे प्रतिबिंब नहीं बनेगा तो इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि मानव नेत्र में क्या आ गया है? दोष आ गया है। और ये दोष कितने प्रकार के हो सकते हैं, इनको भी डिस्कस करते हैं कि ये दोष कितने प्रकार के हो सकते हैं, है ना। तो ये दोष के प्रकार देखते हैं। तो हम लोग लिखते हैं मानव नेत्र के दोष। मैं एक एक चित्र बना के सारी चीजें बताऊंगा। मानव नेत्र के दृष्टि दोष, है ना, क्या हो गए बच्चों? मानव नेत्र के दृष्टि दोष। सर ने बोला कितने प्रकार के हैं ये? पांच प्रकार के आपको पढ़ने हैं। आप तो सोचोगे मेरे सर ने तो केवल दो प्रकार के पढ़ाए, जिसमें से तीन ही हमारे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके बाद दो छोटे छोटे नंबर के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी ऊपर के तीन पूरे के पूरे चार चार नंबर के हैं, रखे होते हैं पेपर में, मान के चल लो तुम लोग, ठीक है। हाँ देखा, तीन ही बताए है ना, तीन ही होते हैं। ऐसे लिख रही है आस्था कि सर मैंने तो तीन ही पढ़े। देखो कितने होते हैं। पहला आपके कोर्स के लिए सबसे पहला दूरदृष्टि दोष। कैसा होता है बच्चों? दूरदृष्टि दोष पहला, है ना, दूरदृष्टि दोष। दूसरा निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, है ना, दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, दो हो गए, है ना। तीसरा क्या है? jra drishti dosh, jra drishti dosh. चौथा, चौथा कौन सा है सर? चौथा है हमारा वर्णांधता। चौथा क्या है बच्चों? वर्णांधता। और पांचवा कौन सा है? यह है आबिंदुकता, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें नीचे वाले दो तो एक एक लाइन के हैं। इतने सारे हो गए, समझ गए? क्लियर आ गया ना बच-, बच्चों? चलो, तो पहला है दूरदृष्टि दोष, दूसरा है निकट दृष्टि दोष, तीसरा है jra drishti dosh, चौथा है वर्णांधता, और पांचवा क्या है? पांचवा है आबिंदुकता। एक एक मैं डिस्कस करूं, चलिए एक एक हम लोग डिस्कस करते हैं। जिस जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक, स्क्रीनशॉट लीजिए बच्चों जल्दी से। अब एक एक डिस्कस करते हैं। इसमें से पहला डिस्कस होगा हमारा क्या? पहला दोष हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, और पहला क्या है बच्चों? दूरदृष्टि दोष।
कौन सा दोष है? dur drishti dosh. चलो अब देखो ना, आप shivam sir की क्लास में आए हो और तुम्हें पता है कि shivam sir की क्लास में हमको ट्रिक बहुत सारी मिलती हैं। देखो हम एक तरीका बताते हैं, है ना, अभी जिंदगी भर याद रहेगा dur drishti dosh. एक लाइन याद कर लो, जो दिखता है वही दोष होता है। अब आज के बाद दोष नहीं बोलोगे, इस लाइन को बस मन में सेट कर लो, जो दिखता है वही दोष होता है। तो dur drishti dosh में क्या लिखूंगा? जब मानव दूर की वस्तु तो देख लेता है लेकिन पास की वस्तु को नहीं देख पाता, तो उसकी आंखों में कौन सा दोष होता है? dur drishti dosh पाया जाता है। डेफिनेशन अपने आप लिख लोगे, कितना आसान बता दिया सर ने कि dur drishti dosh जब मानव दूर की वस्तु को तो देख लेता है लेकिन पास की वस्तु को देख नहीं पाता, तो ऐसे दोष को dur drishti dosh कहते हैं। तो चलिए dur drishti dosh हो गया। dur drishti dosh में हमने क्या-क्या सीखा? dur drishti dosh में हमने यह सीखा कि बच्चों दूर का दिखाई देता है, दूर का दिखाई देता है, है ना, दूर का दिखता है, पास का नहीं दिखता, पास का नहीं दिखता। तो जो दिखता वही दोष होता है ना, पास का नहीं दिखता है। आगे बात समझ में? चलिए अब हम समझते हैं कि भाई देखो पेपर में कैसी कैसी चीजें आएंगी। बोला जाएगा dur drishti dosh क्या होता है, परिभाषा लिख दी कि जब मानव को दूर का दिखता है पास का नहीं दिखता है तो उसकी आंखों में एक दोष पाया जाता है, इसे dur drishti dosh कहते हैं। कारण बताओ क्यों होता है dur drishti dosh, फिर कहेंगे निवारण बताओ कि दूर करोगे तो क्या कैसे दूर होगा, मतलब कारण भी बताओ निवारण भी बताओ, सब कुछ बताओ, ऐसा बोलते हैं हम लोग। तो कारण भी बताना पड़ता है और निवारण भी बताना पड़ता है, है ना, कि कारण क्या है इसका और निवारण क्या। चलिए हम लोग इसको दूर करते हैं। चलिए अब मान लीजिए हमारे पास कोई एक बच्चा है, क्या नाम है उसका, नाम नाम दे दिया जाए, फिर उसका क्या नाम दे दिया जाए, जो आप लोग बोलोगे वो नाम दे दूंगा मैं। देखो चित्र बनाने जा रहा हूं, बहुत अच्छे से सुनना, ठीक। मान लो हमारे पास एक बच्चा है, उसकी ये प्यारी सी आंख है, है ना, उसकी ये प्यारी सी क्या है, आंख है। और उसके बाद देखो अच्छे से बना लेते हैं इसको, जो नाम आप बोलोगे मैं वो नाम लूंगा। जल्दी बताओ, अपना अपना नाम सारे बच्चे लिखो, अपना अपना नाम लिखो सारे के सारे, फिर मैं लेता हूं नाम सबके। तो ये प्यारा सा कोई एक बच्चा है और उसकी ये क्या हो गई, मेरी आंख है, ठीक, ये उसकी आंख है और इसकी आंख में एक लेंस लगा हुआ है ऐसे। आई, ये तो गलत हो गया, सारे के सारे अपना अपना नाम लिखो चैट में, तो किसी एक का नाम लेके अभी उसकी आंख बना लेंगे। ये उसकी आंख है ऐसे, ठीक, आ रही मेरी बात समझ। और उसकी आंख में क्या लगा हुआ है, एक टाइप का लेंस लगा हुआ है, है ना। कौन है, कौन है, वाह वाह क्या बात है, कोबरा अली, बहुत बढ़िया। ये कोबरा है हमारा एक कोई बच्चा, है ना, ये कोई एक बच्चा है जिसका नाम है कोबरा, ठीक। ये कोबरा जी की आंख है। और उसके बाद ये देखो, इसका आंख डबल कर दिया सर ने, और एक उसका आंख उठा के फिर एक और कर दिया। नहीं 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 नहीं, नहीं। फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से, एक मिनट एक मिनट, एक, एक कोई बच्चा है जिसका नाम अभी सर ने बताया क्या है, कोबरा। कितना अच्छा नाम रखा बच्चे ने। फिर उसके बाद ये आ गया तीसरा, तीन बार बना दिया सर ने उसकी आंख, ठीक, अच्छे से समझना, ठीक। अब आपको पता है कि ये देखो मेरी आंख है ना, आपको पता है कि इसका एक बिंदु है जो कि हमने यहां ले लिया है, है ना, ये नॉर्मल बिंदु है, इसका भी प्रतिबिंब नॉर्मल है ना। और उसके बाद ये हमारा कौन सा बिंदु है, दूर बिंदु, यहां पर कोई दूर बिंदु है ऐसे, अच्छे से समझने की कोशिश करें, ठीक। उसके बाद इसी तरीके से यहां पर भी है। ये चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है, यही बनाने को आते हैं पेपर में, और नहीं बनाया तो नंबर नहीं मिलेंगे, इसलिए बहुत प्यार से समझ लो, क्योंकि ये बहुत आसान होते हैं, लेकिन दिक्कत होती है कि तुम इनको बना नहीं पाते हो, इसलिए अच्छे से समझ लो, ठीक। आगे बात समझ में, चलो यहां पे एक बिंदु है, ये नॉर्मल है, छोटा वाला बिंदु, और इसके बाद ये आपको पता है कि इसको दूर का जो है वो क्या करता है, दिखाई देता है, लेकिन पास का दिखाई इसको नहीं देता, ठीक। तो इसका मतलब है कि अगर ध्यान से हम लोग इसको देखें ध्यान से, तो ये नॉर्मल हमारी आंख है, ये अगर प्रकाश की किरण ऐसे आएंगी तो आने के बाद इसका प्रतिबिंब यहां पर बन जाना चाहिए, ठीक। आ रही बात समझ में? ऐसे नॉर्मल आंख है, उसका प्रतिबिंब यहां पर बन जाना चाहिए। और अगर यही आंख हमारी नॉर्मल यहां से चलेंगी प्रकाश किरणें ऐसे, तो इसका भी प्रतिबिंब यही रेटिना पर बन जाएगा, करेक्ट। ये तो कितना आसान बता दिया सर ने कि यहां पर बन गया, और इस बिंदु को हम क्या बोलते हैं, रेटिना बोलते हैं। ये कैसा केस बनाया, ये तो सामान्य आंख है। सामान्य का मतलब है ये स्वस्थ है, ये हमारी कैसी आंख है, स्वस्थ है। मतलब अगर अनंत पे भी है तब भी रेटिना पे बन रहा है, पास में रखा है तब भी रेटिना पे बन रहा है। सिंपल सिंपल बता दिया सर ने। ओके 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 करेक्ट। अच्छा अब क्या हुआ, ध्यान से समझना मेरी बात। इन्होंने कहा पास का नहीं दिखता लेकिन दूर का दिखाई देता है। इसका मतलब ये दूर से प्रकाश की किरणें आ रही हैं ऐसे, ठीक, तो ये रेटिना पे बना देता है ऐसे, तो इसने देखो रेटिना पे बना दिया है ना, करेक्ट, इसने रेटिना पे बना दिया, लेकिन जो पास में है ना वो नहीं बना पा रहा है, तो दूर वाले को तो हटा दें, अब तो कोई मतलब ही नहीं, केवल हमने उसको समझाने के लिए बताया। ठीक, अब क्या हुआ, ध्यान से देखिए मेरी बात, बहुत प्यार के साथ बता रहा हूं बेटा, बहुत मेहनत के साथ, बहुत सोच समझ के और अच्छे से बताने की कोशिश है मेरी। ठीक, अरे मेरी बात सुन, अच्छा क्लियर समझ में आया? देखो अब क्या हुआ, ये प्रकाश की किरण यहां से चली ऐसे, और जब इसकी आंखों में दूरदृष्टि दोष हो जाता है ना, तो ये जो गोलक होता है, ये इसका जो प्रतिबिंब बनता है ना, वो यहां आके बन जाता है। मतलब यार रेटिना यहां था, समझिए, रेटिना तो यहां था, रेटिना यहां है, लेकिन प्रतिबिंब यहां बन गया। ऐसा कब होगा, सोचो ऐसा कब होगा? तो होगा, आपको खुद ही पता चल गया कि ये कारण है, है ना। इसका मतलब गोलक क्या हो गया, छोटा हो गया। गोलक कैसा हो जाता है, छोटा हो जाने के कारण। नोट्स मैं सारा दे दूंगा, आप आराम से नोट कर लेना। गोलक छोटा हो जाता है, मैं अभी आप ऐसी ट्रिक बता दूंगा, कभी भूलोगे ही नहीं बच्चों। तो इसका मतलब यह हुआ कि दूरदृष्टि दोष में जो पास में वस्तु रखी है वो उसको दिखाई नहीं दे रही, इसका मतलब उसका गोलक छोटा हो गया। ठीक, ये क्या हो गई, बीमार वाली आंख है। इसका मतलब ये कैसी है, दोषयुक्त आंख। ये क्या है बच्चों, दोषयुक्त आंख। कितना प्यार से समझ में आ गया। चलो अब एक काम करते हैं, हमने बोला इसको चश्मा पहना दो, ऐसे चश्मा पहना दिया ऐसे। अब चश्मा पहना देंगे तो इसका मतलब है यहां पे कोई चश्मे में लेंस लगा होगा, ठीक, चश्मे में कोई लेंस लगा होगा। अब कौन सा लेंस लगाया जाए इसको, उत्तल लगाया जाए कि अवतल? देखो अवतल का काम है प्रकाश की किरणों को और फैला देगा, तो यार ऐसे ही इतना दूर मिल रही है, और जो फैला देगा तो और दूर जाके मिलेंगी। हमको तो इनको समेटना है ना, किरणों को और समेटना है, गोलक छोटा हो गया, किरणों को समेटना है, और समेटने का काम कौन करता है, उत्तल। तो हम एक काम करते हैं, इसमें उत्तल लगा दे, इसीलिए मैं नोट्स लिख के नहीं लाया था ताकि आपको समझा सकूं, ऐसे बना के दिखा सकूं। तो देखो ये एक लेंस इसको पहना दिया गया, चश्मे में लगा दिया गया और उत्तल लेंस लगा दिया, चश्मा पहना दिया इनको, कौन सा लगा दिया, चश्मा इसको पहना दिया और उत्तल लेंस उसमें लगा दिया। अब क्या होगा बच्चों, अब देखो प्रकाश की किरण ऐसे चलेगी, झमझम झमझम ऐसे ऐसे चलेगी प्रकाश की किरण ऐसे, ठीक चली। अब ये थोड़ा सा झुकाएगी, ये क्या करेगी, थोड़ा सा झुकाएगी। तो देखो हमने थोड़ा सा क्या कर दिया, झुका दिया। फिर ये क्या होगा, थोड़ा सा झुका दिया इसने, और उसके बाद फिर ये आंख वाला जो है, अब इतनी तो, इतना तो कमजोर नहीं हो गया, तो इसने क्या कर दिया, इसने और झुका दिया। समझ में आया? मतलब अच्छे से क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि यहां से प्रकाश की किरण चली, फिर इसने थोड़ा झुकाया, फिर इसने और झुका दिया, तो जो इतना दूर मिल रहे थे ना, अब वो यहीं जाके मिल जाएंगे। बोलो क्या ये बात समझ में आ गई? ये क्या हो गई? ये संशोधित आंख, संशोधित, संशोधित आंख, अर्थात मैं लिख सकता हूं कि ये दोष से क्या हो गई, मुक्त हो गई। करेक्ट? ये हमारा संशोधित हो गया, दोष मुक्त। बोलो यहां तक सारे बच्चों को समझ में आ गया। अब मैं एक मिनट कमेंट लूंगा, फिर इसी तरीके से निकट दृष्टि दोष बताऊंगा। कारण तो बता दिया सर ने कि गोलक जो है वो क्या हो गया है, छोटा हो गया है। और दूसरी चीज है कि जब बच्चे का जन्म होता है तो उसको एक बार समंजन क्षमता जो मिल गई वही रहती है, फिर वो घटती बढ़ती नहीं है, ज्यादा घट जाती बढ़ती नहीं है। तो दूसरा कारण हो सकता है जो कि दोनों के लिए सेम होगा, समंजन क्षमता, समंजन क्षमता कम हो गई, मतलब लेंस हमारा कमजोर हो गया, बीमार हो गया, बेचारा बुढ़ा हो गया, अभी इसको कहीं भी वस्तु हो बेचारा वो कहीं पीछे बना देगा, कहीं आगे बना देता है, इस कमजोर हो गया ये, है ना। समंजन क्षमता क्या हो गई, कम हो गई, है ना। कि इसने क्या किया है, जवानी में अपनी आंखों का सही इस्तेमाल इसने नहीं किया, इसीलिए कमजोर हो गया। मुझे बताओ जल्दी से सर, एक बार फिर से बता दीजिए प्लीज। भूमिका कह रही है। ओके भूमिका, कोई दिक्कत नहीं बेटा, बताते हैं क्या बताया सर ने। अच्छा अभी तक बता दो क्या बताया सर ने। अभी तक सर ने बताया कि जब दूरदृष्टि दोष, दूर का दिखता है पास का नहीं दिखता है, कारण गोला छोटा हो जाने के कारण। दूसरा समंजन क्षमता कम हो जाती है। ये तो स्वस्थ आंख थी, दूर से किरणें आ रही हैं, रेटिना पे बन गया, ठीक। फिर उसके बाद, फिर इसके बाद क्या हुआ, पास में होगा तब भी रेटिना पे बन जाएगा, स्वस्थ है। लेकिन अभी पास पे है तो देखो ये क्या हो गया, गोला। देखो इसमें मैंने ये वाली किरण हटा दी क्योंकि दूर का दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं, हमें अब दोष युक्त देखना है। पास में वस्तु रखी है, रेटिना के बाहर बन गया, मतलब गोला हमारा छोटा हो गया, गोला जो है ना वो छोटा हो गया, इसीलिए तो किरणें वहां पे बन गई। ऐसा हो सकता है, या फिर हो हो सकता है समंजन क्षमता कम हो जाए, तो हमने इनको उत्तल लेंस पहना दिया, तो ये किरणें जो आ रही हैं, आने के बाद ये रेटिना पे यहाँ आके मिल जाएंगी। करेक्ट आ गया सबको समझ में? ओम छा जी, मैंने आपका भी कमेंट पढ़ लिया, लिखिए तो बेटा, कमेंट में लिखा करो, ऐसे मत बोला करो सर मेरा कमेंट नहीं पढ़ा, ऐसे वो छूट जाता है फिर, है ना। चलो अच्छा दूसरा, अब निवारण में क्या है, निवारण में क्या हो सकता है, निवारण में क्या होगा, चश्मे में चश्मे में उत्तल लेंस लगा दो। कौन सा लेंस लगा दो चश्मे में? चश्मे में उनको उत्तल पहना दो। अभी मैं बाद में मैं ट्रिक ऐसी बता दूंगा, आप भूलोगे नहीं। चश्मे में उत्तल लेंस लगाना चाहिए तो ऐसा हो जाएगा, करेक्ट? बोलो, समझ में आ गई बात सभी को? अच्छे से प्यार से क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। रुको मैं इसकी आवाज़ थोड़ा कर लूँ तो ताकि मुझे सुनाई भी देता रहे। ठीक, मैं अपना फ़ोन जो है वो बंद कर देता हूँ। चलो बढ़िया। ठीक, अब हम लोग समझते हैं कि क्या होता है हमारा dur drishti dosh. ठीक, अब तो बहुत प्यार से समझ में आ जाएगा सारे बच्चों को। निकट तो आ गया है, समझते हैं। ओहो हो हो, अब हम लोग समझते हैं nikat drishti dosh. रुकिएगा, जाइएगा मत। कूलर बंद करके रखते हैं ताकि ये बोर्ड बंद ना हो, और फिर भी बंद हो जाता है। चलिए बहुत बढ़िया, बस एक मिनट लगेगा, फिर से स्टार्ट हो जाएगा। वेरी गुड, हैप्पी है हमारे साथ, कोमल है, अनन्या दीक्षित है हमारे साथ, बहुत सारे बच्चे हैं। And Pooja Dubey, very good. Sir twelfth physics class कब लोगे? बेटा क्लास लिया था ट्वेल्थ फिजिक्स, ये जो ड्रामा हुआ है ना, यही ड्रामा हुआ था उधर भी। अब ये क्यों होता है मैं इसका सोल्यूशन नहीं ढूंढ पा रहा हूँ। इसके बंद होने से पता है चालीस लोगों ने क्लास छोड़ा है। बंद होने की वजह से तुरंत चालीस लोगों ने क्लास को छोड़ा। सोच लो क्या होता है जब क्लास बंद होती है ना, तो हमारे कुछ जो मूर्ख टाइप के बच्चे होते हैं ना, वो छोड़ के तुरंत जाते हैं सेशन को, और नुकसान उनका होता है, उनके बारे में मुझे सोचना होता है। चलो क्या डिस्कस करना है बेटा अब हमको, अभी क्या डिस्कस करना है हम लोग को? डिस्कस करना है आप लोग nikat drishti dosh.
nikat drishti dosh, वेरी इंपॉर्टेंट। चलो, निकट मतलब अभी सर ने बताया था कि पास का दिखता है तो जो दिखता है वही दोष होता है। इसका मतलब पास का दिखता है, पास का दिखता है और दूर का नहीं दिखता। तो मतलब आप लिख सकते हो कि मानव नेत्र का वह दोष जिसमें पास रखी वस्तु दिखाई दे जाए परंतु दूर की वस्तु दिखाई ना दे, तो दूर का नहीं दिखता है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, दूर का नहीं दिखता है। चलो कारण अभी समझेंगे क्या होगा, कारण अभी समझते हैं फिर निवारण समझेंगे। फिर से वही चीज करते हैं, है ना, किसी की आंख बनाते हैं। इस बार किसकी आंख बनाई जाए, चैट में बता दो किसकी आंख बनाई जाए, किसकी आंख बनाई जाए, जल्दी से बताइए इस बार किसकी आंख बनाई जाए। कौन चाह रहा है कि मेरी आंख बनाई जाए? ठीक है, बता दो जल्दी से। आंख में लगा ये कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस, आंख में लगा होता है ऐसे, है ना, करेक्ट। आंख में लगा हुआ कौन सा लेंस है? उत्तल। ठीक, चलो अब इसके बाद इसमें क्या होगा, एक ये, ये हो गया हमारा मुख्य, अच्छा ऐसे, ओके करेक्ट। चलो अब इसको तीन बार करना है मेरे को, इसी चित्र को तीन बार बनाना होता है। तो अब कॉपी पेस्ट करेंगे, भाई हो जाओ यार, कॉपी पेस्ट करते हैं ना। तो ये एक कॉपी हो गया, कॉपी हो गया डियर, एंड, uh, लो फिर से कॉपी करना है, एक बार फिर से कॉपी हो गया, ठीक, करेक्ट। चलो तीन बार हो गया। अब देखो क्या हुआ, ये हमारी कौन सी आंख है? स्वस्थ, स्वस्थ है बच्चों। अब आपको पता है कि अगर ये आंख हमारी स्वस्थ है तो दूर से जो किरणें आ रही होंगी, इनको तुम ऐसे बनाना, मतलब डॉटेड मत बनाना, दूर से किरणें आ रही हैं, आके आके कहाँ मिलेंगी? ये रेटिना पे आके मिल जाएंगी, है ना। और अगर 25 सेंटीमीटर से भी आ रही होंगी तो भी आने के बाद ये कहाँ मिल जाएंगी? रेटिना पे आके मिल जाएंगी। करेक्ट ना? बोलो, समझ में आया? इसका मतलब ये हमारी स्वस्थ आंख है, कहीं भी वस्तु रखो, ये हमारा 25 सेंटीमीटर है, यहां से यहां तक, आप उसमें भी लिख लेना 25 सेंटीमीटर, और यहां से यहां तक अनंत।
ऐसा उसमें भी कर लेना, यहाँ पे कोई बिंदु है जहां से प्रकाश किरणें जो है आ रही हैं। बोलो आ गया ना बच्चों यहां तक समझ में? सर अमित मौर्य, सर ये क्या हो रहा है? अच्छा ये क्या हो रहा है, पढ़ाई हो रही है बेटा, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलें आगे। आप देखो क्या हुआ, हमने अभी क्या बताया आपको कि पास का दिखता है, तो इस बार जो दूर से प्रकाश की किरणें आ रही हैं वो क्या करेंगी, वो पहले ही आके, मतलब इससे पहले ही मिल जाएंगी, इसी पॉइंट पे आके मिल जाएंगी यहीं पर। और ये क्या हो गया, ये हमारा रेटिना है। रेटिना पे एक पॉइंट है जिसको हमने क्या बना दिया है, जो कि यार हमारा रेटिना पॉइंट है। मतलब ये जो प्रकाश की किरणें बेचारी आ रही थी, गोलक इतना बड़ा हो गया कि प्रकाश की किरणें वहां तक पहुंच ही नहीं पाई, क्योंकि लेंस की तो उतनी ही पावर थी, तो ये वहां तक पहुंच ही नहीं पाई। इसका मतलब कारण क्या है, गोला इस बार आंख का बड़ा हो गया है ना, आंख का गोलक कैसा हो गया, बड़ा हो गया। तो हम यहां क्या लिखेंगे, गोलक बड़ा हो गया, बड़ा हो जाने के कारण। बताइए आ गया समझ में? पहला कारण। दूसरा तो फिक्स है सबके लिए, समंजन क्षमता कम हो गई, समंजन क्षमता कम हो जाने के कारण, समंजन क्षमता कम हो गई, आंख का गोलक बड़ा हो गया। अब हम क्या करेंगे, इनको नहीं दिखाई दे रहा था, ये किरणें पहले ही मिल जा रही थी, तो हम एक काम करते हैं, <coughs> सॉरी, इनको एक चश्मा पहना देते हैं और उस चश्मे में एक लेंस लगा देते हैं। इनको एक चश्मा पहना देते हैं और उस चश्मे में एक लेंस लगा देते हैं, और वो लेंस कौन सा लगाएंगे, अवतल, है ना, इनको कॉन्केव लेंस पहना देते हैं। हम्म, तो अब क्या होगा, जो प्रकाश की किरणें, जो हमारी प्रकाश की किरणें अनंत से आ रही थी, ऐसे ऐसे आ रही थी, और सोचो एक बार ये नहीं है तो जैसे लेंस से गुजरती है पहले मिल जाती, तो अब ये इसका काम क्या है, थोड़ा सा फैलाना। अभी प्रकाश की किरणों को यहीं से क्या करेगा, फैला देगा। अब देखो क्या हुआ, ये प्रकाश किरणें ऐसे आ रही थी, थोड़ा सा फैल गई क्योंकि इसका काम ही यही है, और आने के बाद फिर से ये अब जाने के बाद यहां क्या हो जाएंगी, रेटिना पे मिल जाएंगी। तो जब आंख, जब चश्मा टेस्ट कराने जाते हो तो क्या होता है, पहले आपको आंखें चेक की जाती है, आपकी आंख कि कितनी पावर का लगेगा, कितना मोड़ना है प्रकाश की किरण को, वो चेक कर किया जाता है। समझ में आया बच्चों? सर मैं आपकी क्लास में पढ़ के ninety line, ninety line, sorry, ninety nine लाया। अच्छा ऐसा लिख रहे हो, मुझे लगा कुछ और है।
मेरे सर, मेरे सर, मेरे सर, बताइए सर। चलें बच्चों, आ गया सबको। अब निवारण में क्या है, क्या लगाओगे? चश्मे में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाए, चश्मे में अवतल लेंस, चश्मे में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाए। करेक्ट, समझ में आ गया, आसान था। ये कैसी है हमारी? दोषयुक्त आंख है। ये हमारी कैसी आंख है? दोषयुक्त है। ये कैसी है बच्चों? ये हमारी क्या है? दोष इसका खत्म हो चुका है। इसका मतलब इसको हम लिख सकते हैं दोष मुक्त या संशोधित, दोष मुक्त हो गई। करेक्ट, बोलो समझ में आया? सर फिजिक्स में फेवरेट सब्जेक्ट, अच्छा अच्छा, फिजिक्स आपका फेवरेट सब्जेक्ट, समझ में आ गया। तो हम लोगों ने दूरदृष्टि दोष भी पढ़ लिया, हम लोगों ने निकट दृष्टि दोष भी पढ़ लिया, दूरदृष्टि दोष पढ़ा है ना, nikat drishti dosh पढ़ा। स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो बच्चों, कोई समस्या हो बता दो चैट में। अब इसके बाद दूर भी कंप्लीट, निकट भी कंप्लीट, अब तो डर नहीं लगेगा। अब क्या पढ़ते हैं? जरा और वर्णांधता और आबिंदुकता। चलिए तीसरा पढ़ते हैं। तीसरा हमारा है jra drishti dosh. अब ये jra drishti dosh क्या होता है, है ना, अब नाम से ही पता चल रहा है, जरा जरा महकती है, ऐसा नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जरा जरा दिखाई देता है, मतलब इनको कुछ दिखाई देता है, कुछ नहीं दिखाई देता। कब होता है ये दोष, इसकी बात कर लेते हैं। देखते हैं यार कितने लोग हो, कमेंट में देख लेंगे। और यार इतने लोग सारे बच्चे हो मेरे साथ और अभी सेशन को लाइक नहीं किया, हद है, हद है बच्चों, हद है। 690 लोग देख चुके हैं सेशन को अभी तक और सिर्फ लाइक किया सौ डेढ़ सौ बच्चों ने, डेढ़ सौ भी नहीं है। jra drishti dosh क्या होता है, ये कब होता है? आयु में वृद्धि, आयु में वृद्धि होने पर। अब इस पे समझना मेरी बात, इस पे कैसे लिखना है। jra drishti dosh, इसको लिखना कैसे मैं बोल देता हूं, बाकी नोट्स आप टेलीग्राम पे ले लेना, मिल जाएगा, मैं बता दूंगा, ऐसे भी लिख लो, बता देता हूं मैं। देखो, आयु में वृद्धि होने के साथ साथ मानव नेत्र की समंजन क्षमता घटती जाती है, अतः ना उसे दूर का दिखाई देता है, ना उसे दूर का स्पष्ट दिखाई देता है और ना ही उसे पास का स्पष्ट दिखाई देता है। तब मानव के नेत्र में एक दोष पाया जाता है जिसे jra drishti dosh कहते हैं। क्या बोलते हैं? jra drishti dosh बोलते हैं। इस दोष को दूर करने के लिए, इस दोष को दूर करने के लिए हम लगाते हैं द्वि इस दोष को दूर करने के लिए चश्मे में, चश्मे में उत्तल व अवतल दोनों का उपयोग किया जाता है। दोनों का क्या किया जाता है? उपयोग किया जाता है। उत्तल भी लगाएंगे क्योंकि भाई दूर का देख नहीं दिखाई दे रहा ना तो पास का दिखाई दे रहा, लेकिन एक बड़ी समस्या है, समझते जाना बच्चों। मान लो हमने एक चश्मा बनाया, ठीक, अब ध्यान से समझना मेरी बात। अब इसमें क्या होगा कि ऐसे बनाते हैं, ऐसे करते हैं, इसके नीचे वाले हिस्से में उत्तल लगा देते हैं और ऊपर वाले हिस्से में अवतल लगा देते हैं। सर इसका करने का कोई रीज़न है? ये नोट कर लो, काम आता है, पूछा जाएगा चश्मे में ऊपर क्या लगाते हैं नीचे क्या लगाते हैं, इसका कोई वजह है सर? हाँ वजह है, तभी तो बता रहे हैं। सुनो ध्यान से सुनना मेरी बात। अभी अभी हमने क्या बताया आपको? हमने बताया एक होता है दूर दृष्टि दोष और एक होता है हमने बताया निकट दृष्टि दोष, ये तो बताया, बोलो है ना। इसमें बताया गोलक छोटा होगा, इसमें छोटा गोलक होता है। इसमें हमने बताया बड़ा गोलक, गोलक बड़ा हो जाता है, ये तो बताया। इसमें हमने बताया कि उत्तल लेंस उपयोग करते हैं और इसमें हमने बताया कौन सा लेंस लगाते हैं, अवतल लगाते हैं। एक बात बताओ, सोच कर देखो एक बात, ये नोट कर लो, काम आएगा। देखो नाम इसका छोटा है, दूर, नाम छोटा है, दो ही अक्षर हैं। इसमें देखो तीन तीन, नाम बड़ा, लेंस में भी बड़े, देखो चार चार हमारे ये हैं, और इसमें कितने हैं? साढ़े तीन। छोटे के लिए छोटा, बड़े के लिए बड़ा, छोट बड़े वाले में गोलक बड़ा, छोटे वाले में गोलक छोटा। अब तो नहीं भूलोगे, बोलो, अब तो नहीं भूलोगे कि दूरदर्शी दोष गोलक छोटा उत्तल लेंस, निकट दृष्टि दोष बड़ा लेंस, मतलब अवतल नाम में बड़ा है, वो नाम में बड़ा, अवतल चार है, उत्तल छोटा, बड़े के लिए बड़ा, छोटे के लिए छोटा, ठीक। दूर में दूर का दिखता, दूर का दिखता, पास का नहीं दिखता, है ना। निकट में पास का दिखता, दूर का नहीं दिखता। समझ में आ गई बात? अब तो नहीं भूलोगे, ठीक ठीक, समझ गए। चलो अच्छा सुनो, अब इसका मतलब पास का नहीं दिखता, इसका मतलब है उत्तल लेंस जो होता है ना वो पास की चीजों को दिखाने में मदद करता है और अवतल लेंस दूर की चीजों को दिखाने में मदद करता है। देखो दूर का नहीं दिख रहा था, अवतल लगा लिया, जाहिर सी बात है ना। इसीलिए जब चश्मे में हम उत्तल लगाएंगे तो ऐसे नजरें झुका के देखेंगे, तो उत्तल लगाते हैं, इसी का मतलब है कि हम नीचे उत्तल लगाते हैं ताकि आंख को नीचे झुकाएंगे, प्रकाश अंदर जाएगा तभी दिखाएगा, तो नीचे उत्तल लगाते हैं, क्योंकि उत्तल क्या करता है, पास की चीजों को दिखाता है। अवतल क्या करता है, फैलाता है किरणों को, तो वो दूर की चीजों को दिखाता है। तो जब दूर देखना होगा तो हम आंखें ऊपर ऐसे उठाएंगे तो दूर की चीजों को दिखाएंगे। बेटा जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उतनी मेहनत तुम्हारे साथ कोई नहीं करेगा, इतनी ईमानदारी के साथ, सच बता रहा हूं मैं। थक जाता हूं, ये पीठ हमारी दर्द होने लगती है, बहुत ज़्यादा ऐसे चलना पड़ता है। बस आप लोग पढ़ाई करो, अच्छे नंबर ले आओ, यही चाहता हूं मैं, ठीक। अच्छा, इतनी बात समझ में आ गई। आयु में वृद्धि होने के साथ साथ मानव नेत्र में एक दोष पाया जाता है जिसे दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष कहते हैं। इस दोष में व्यक्ति को ना तो दूर का स्पर्श दिखाई देता है ना तो पास का स्पर्श दिखाई देता है। इस दोष को दूर करने के लिए, इस दोष को दूर करने के लिए चश्मे में उत्तल व अवतल दोनों प्रकार के लेंसों का उपयोग किया जाता है। इसका कारण क्या है, निवारण तो बता दिया, कारण क्या है कि गोलक आंख की जो हमारी समंजन क्षमता होती है वो कम हो जाती है, सबसे बड़ा कारण समंजन क्षमता कम हो जाती है। हो सकता है गोलक भी छोटा बड़ा हो जाए। हाँ ओम छा जी बताइए क्या बात है। नहीं इंग्लिश नहीं पढ़ाता बेटा, ठीक है। हाँ बिल्कुल, नीचे उत्तल ऊपर अवतल, यही तो बता रहा हूं बेटा, नीचे उत्तल ऊपर अवतल। आस्था कोई डाउट है क्या? देखो नीचे उत्तल ऊपर अवतल, यही तो कर रहा हूं। हाँ बिल्कुल, पांच इंपॉर्टेंट। आस्था कोई डाउट है क्या? देख लो देख लो देख लो, ठीक। नेत्र का व्यास क्या होता है, यह भी बढ़िया क्वेश्चन पूछा आपने बेटा। ये नेत्र होता है, ये इसका व्यास होता है। ये भाई गोलक, हमने बोला ना कि गोला बड़ा हो छोटा हो जाने के कारण, यहां हम लिख सकते हैं गोला की जगह ऐसे लिख सकते हैं व्यास छोटा हो जाने के कारण, ये भी कर सकते हैं, ये भी आ सकता है, ठीक है। अच्छा अच्छा ओके ओके, आ गई ना बात समझ में। चलिए अब हम इतना समझ चुके, ये सारे डाउट हो गए हमारे, जरा दृष्टि दोष समझ लिया। अब इसके बाद देखो मैं पूरा तुरंत तुरंत रिवीजन भी करता जा रहा हूं, इसलिए आप इसको पूरा क्लास को अच्छे से एंजॉय करना। जरा भी हो गया। अब हम बात करते हैं वर्णांधता, ठीक। हाँ, जब मानव नेत्र एक से अधिक दो, जब मानव नेत्र दो या दो से अधिक रंगों में विभेद नहीं कर पाता है, रंगों की पहचान नहीं कर पाता, मतलब उसको रंगों की पहचान नहीं होती, रंगों की पहचान ना हो पाए, रंगों की पहचान नहीं कर पाता है। बस एक लाइन है इसमें कि जब मानव नेत्र दो या दो से अधिक रंगों में विभेद ना कर पाए, अर्थात रंगों की पहचान ना कर पाए, तो उसकी आंखों में एक दोष पाया जाता है जिसे वर्णांधता कहते हैं। नाम में पता चला है वर्णांधता। वर्ण मतलब क्या होता है? कलर। नाम में पता चल रहा है वर्ण। वर्ण क्या है? पर्यायवाची है किसका? कलर, रंग का, है ना। वर्ण का मतलब रंग, तो वर्णांधता जो कलर की पहचान ना कर पाए। करेक्ट, कोई दिक्कत?
ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद पांच नंबर, पांच नंबर क्या है? आबिंदुकता। देखो आबिंदुकता समझते हैं, आबिंदुकता, ठीक, इसे समझते हैं। देखो आबिंदुकता क्या है। अब मान लो जैसे ये हमारे सामने एक सीधी सीधी वस्तु खड़ी है ऐसे, ठीक, और उसके बाद एक ऐसे वस्तु खड़ी है, तो ये हमारी ये जो पड़ी है, पड़ी और खड़ी, पड़ी और खड़ी, है ना, तो खड़ी को तो हम बोलते हैं ऊर्ध्वाधर, आपको पता होना चाहिए, और पड़ी मतलब क्षैतिज, ठीक। तो अब मान लो दो चीजें हैं, एक खड़ी खड़ी रखी है सामने, एक पड़ी पड़ी रखी है, तो उनमें वो पहचान ना कर पाए कि वो खड़ी और पड़ी दोनों को एक साथ वो फोकसित नहीं कर पाता है। एक लाइन लिखोगे, अबिंदुकता वह दोष है जिसमें मानव नेत्र ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज रखी वस्तुओं को एक साथ फोकसित नहीं कर पाता है, अर्थात उन्हें एक साथ नहीं देख पाता है। ऐसे दोष को अबिंदुकता कहते हैं। बस एक लाइन है, बोलो समझ में आया? हाँ, हॉरिजॉन्टल और आ, सही बात है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल और इसको वर्टिकल बोलते हैं, vertical and horizontal. Rohan done. अब मुझे बता दो कोई डाउट हो तो फिर से बता दें। देखो जब मानव नेत्र एक साथ ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रखी वस्तुओं को एक साथ फोकसित नहीं कर पाता है तो उसमें एक दोष पाया जाता है जिसे आबिंदुकता कहते हैं। यहां तक मेरे किसी भी बच्चे को कोई समस्या हो तो बताइए। आज बहुत बड़ा लेक्चर लिया है, आप लोगों को बताऊं, इसको मैंने पिछले साल जब पढ़ाया, इससे पहले जब पढ़ाया, तो इसके लिए मानव नेत्र के अलग से लेक्चर, निकट दृष्टि दोष का अलग से लेक्चर और दूरदृष्टि दोष का अलग से लेक्चर, I think बहुत सारे सेशंस लेने पड़े थे। बट आज हमने एक घंटा दस मिनट में ये बहुत कुछ पूरा कर लिया है। और जो एक घंटा ये दस मिनट का सेशन पूरा देखने के बाद नोट्स बना लेगा अच्छे से, और पूरा नोट्स इसी में दिया भी है मैंने, वो हंड्रेड परसेंट मान के चलो आज के सेशन से उसके सात से आठ नंबर पक्के, कोई काट नहीं सकता। मत भटको मेरे प्यारे बच्चों, मत भटको। मैं आप लोगों को भटकता हुआ देखता हूं ना तो मुझे बहुत तरस आता है, सच बता रहा हूं, बहुत तरस आता है। मेरी बात का बुरा मत मानना, बहुत तरस आता है जब मैं देखता हूं कि आप एक ऐसे चैनल पे जा रहे हो जहां पे हर इंसान मेहनत करता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप मेरे चैनल पे ही आओ, लेकिन अभी वहां पे बहुत सारी चीजों की कमी है।
कमी यहाँ भी है, लेकिन मैथ साइंस तो पूरा मिल रहा है ना, इसको पूरा करो अच्छे से। इस चैनल पे आपको मैथ साइंस में कोई समस्या नहीं होगी, बहुत मजा आएगा आपको। कोई समस्या हो तो बताइए अभी तक। इसके बाद मैं आप लोगों को दो मिनट और टाइम लूंगा दूंगा सॉरी, उसके बाद फिर मैं इस सेशन को ओवर करूंगा, क्योंकि छः बजकर तेईस मिनट हो गया, साढ़े छः से मेरी दूसरी भी क्लास है कहीं पर, तो फिर अभी मुझे इसको बोर्ड को बंद करके फिर सारा कपड़ा वपड़ा चेंज करना पड़ेगा। जल्दी जल्दी बताओ, नेत्र लेंस में कौन सा लेंस होता है? बताया तो राम, कौन पूछा, कौन पूछा है? राम भरोसे सेठ, राम भरोसे सेठ जी। अभिसारी मतलब उत्तल लेंस। अभी इतनी देर से मैं क्या कर रहा हूं, आंख के अंदर इतना बड़ा सा लेंस लगाया, आपको दिखाई नहीं दे रहा है उत्तल लेंस, बार बार लगाया, छह डायग्राम बना डाले, छह क्यों आठ। सर आपके पास इतनी एनर्जी कहाँ से आती है? यही तो पता है, कैमरे के सामने आती ही आती है और उसके बाद जब क्लास ख़त्म हो जाती है तो यही लगता है बस बैठ जाऊँ मैं। <laughs> कोई कुछ लिख रहा है, सर मेरा नेम शिवम कुमार है, मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, मुझे ब्लॉक कर दिया गया है, मैंने दूसरे आईडी से मैसेज, देखो जो बदतमीजी किया होगा किसी ने कुछ भी, वो ब्लॉक किया गया होगा, नाइंसाफ़ी कुछ नहीं हुई। अगर आके आपने कुछ भी गंदा कमेंट या कुछ भी किसी को बोला होगा, आप ब्लॉक किए गए होंगे, इसमें नाइंसाफ़ी नहीं है किसी के साथ, ठीक है। वो आपके कर्मों की फल है, बुरा मत मानना, ठीक है, वो आपके कर्मों का फल है। अनब्लॉक कर दूंगा मैं आपको शिवम जी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोबारा याद रखना। नितिन, अजय, विशाल, विशाल आप मुझे मैसेज करो इस नंबर पे, नोट्स मिल जाएगा, बस इतना लिखना, मुझे नोट्स नहीं मिल रहा है, ठीक। चलिए बच्चों, बाय बाय, टेक केयर। सभी से बस इतना ही कहना चाहूँगा, पढ़ाई करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट। और साथ साथ आप जोश बैच में कुछ और मजा आ रहा है, सर जोश बैच में मजा आ रहा है क्योंकि लाइव होती है, ठीक है। बोलो किसी को डाउट है, किसी को समस्या? यहां तक सारे बच्चों को आया कि नहीं समझ में आया? मौज करते रहो। और सुनो मेरी बात, कोई डाउट हो बता देना। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल पढ़ेंगे पढ़ेंगे आप, बिल्कुल पढ़ेंगे कविता। <laughs> ओके ओके, कमलेश कुमार जी कह रहे हैं मैंने चैनल को अनसब्सक्राइब कर दिया है, रिवेंज जो है वो मेरा बदला जो है वो पूरा हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चों ऐसी सोच लाने के लिए, है ना, कि कुछ तो पहले आके गंदा बोलो और उसके बाद जब ब्लॉक कर दिए जाओ तो उसके बाद फिर बोलो कि बदला पूरा हो गया। बहुत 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 आपको हार्दिक बधाई जो आपने अनसब्सक्राइब किया चैनल को, थैंक यू बेटा। इससे एक दो से कुछ नहीं होता, एक दो से कुछ नहीं होता। सोच बदलो, सोच बदलो अपनी, नहीं तो जीवन में कुछ हो नहीं पाएगा, कुछ नहीं हो पाएगा जीवन में। अगर सोच गंदी रहेगी तो जीवन में कुछ नहीं हो पाएगा, याद रखना, है ना।
चलें फिर आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय, टेक केयर। Sir ने बोला था लड़कियों के बदले के लिए, हाँ हाँ बोला था मैंने, आस्था नहीं थी उस सेशन में। चलो बहुत बढ़िया, हाँ सोच बदलिए, बिल्कुल करेक्ट। सर हमारे दो आंखें क्यों हैं? ये भी बहुत बढ़िया तरीका क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है। हमारे दो आंखें क्यों हैं? बेटा दो आंखें इसलिए हैं कि वो है ना कि आकाश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, एक टूट भी जाता प्यार में तो तकलीफ न होती जीने में। बट दिल एक है, भगवान ने आंखें दी है कि अगर किसी ने आपकी एक आंख फोड़ भी दी तो एक से आप जो है देख सकते हो, ठीक है। वैसे इसका रीजन क्या है, अभी तो मजाक किया सर ने। दो आंखें इसलिए हैं क्योंकि दो आंखों की वजह से हम 180 डिग्री तक देख सकते हैं, ऐसे 180 डिग्री तक देख सकते हैं, एक बार में 180 डिग्री तक पूरा देख सकते हैं। समझ गए? चलो भाई मजा आ गया सारे बच्चों को, बाय बाय, टेक केयर। <clears throat>